हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Motorola E twenty two S Android mobile phone में आप जो है gesture navigation setting को इनेबल कैसे कर सकते हैं, यानी कि ऑन कैसे कर सकते हैं। और ये gesture navigation setting जो है इनेबल करने के बाद आप इसे कैसे यूज़ कर पाएंगे, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो है वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज ओपन करिए और आपको नीचे की साइड में आना है। यहाँ पर आपको सिस्टम का ही ऑप्शन मिलेगा, सिस्टम पे सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको सिस्टम के इस पेज में जेस्चर का ही ऑप्शन मिल जाएगा, जेस्चर पे सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको जेस्चर के इस पेज में ये सिस्टम नेविगेशन का ऑप्शन मिल जाएगा, सिस्टम नेविगेशन पे आपको सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको सिस्टम नेविगेशन के इस पेज में ये नीचे की साइड gesture navigation का ऑप्शन मिलता है। इसके सामने सर्कल दिया हुआ है, सर्कल पे आपको सिलेक्ट करना है। तो नीचे से देखिए थ्री बटन यहाँ से गायब हो जाएंगे, ये देखिए, ठीक है। तो हमारे मोबाइल फ़ोन के जो सबसे नीचे जो थ्री बटन्स होते हैं ये हम, हमारे यहाँ से गायब हो जाते हैं, ठीक है, क्योंकि हमारी gesture navigation setting enable हो जाती है। अब ये gesture navigation setting जो है इनेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है ये मैं आपको समझा देता हूँ। तो जो ये आपके मोबाइल फ़ोन का लेफ्ट साइड का हिस्सा होता है, ठीक है, इस लेफ्ट साइड के हिस्से से आपको उंगली से इस तरीके से करना है, कोने से, एज से इस तरीके से करेंगे तो आपका मोबाइल फ़ोन बैक पेज पे चला जाएगा, ठीक है। और राइट साइड के इस मोबाइल फ़ोन के हिस्से से आप जो है एज से लेकर उंगली को इस तरीके से स्लाइड करेंगे तो आपका मोबाइल फ़ोन तो भी बैक पेज पे चला जाएगा। अगर आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ओवरव्यू करना है, ठीक है, ओवरव्यू करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन के बॉटम से सबसे नीचे से आपको इस तरीके से करना है तो आपका जो एप्लीकेशन है या फिर मोबाइल फ़ोन है वो आपका ओवरव्यू हो जाएगा इस तरीके से, ठीक है। तो ये सेटिंग जो है कुछ इस तरीके से काम करती है gesture navigation setting enable करने के बाद, ठीक है। अब ये सेटिंग को ढूंढने का मैं एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ आपके मोबाइल फ़ोन में। आपको करना क्या है, सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर ये सर्च सेटिंग का ऑप्शन सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है सिस्टम नेविगेशन, ठीक है। सिस्टम नेविगेशन आप यहाँ पे टाइप कीजिए तो आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन शो हो जाएगा, इसे सेलेक्ट कर लेना है। इससे होता क्या है कि आपका मोबाइल फ़ोन आपको डायरेक्ट इस सेटिंग पेज में लेकर आ जाता है, ठीक है। तो ये आपको मैंने एक शॉर्टकट तरीका भी बता दिया इस सेटिंग को ढूंढने का आपके मोबाइल फ़ोन में।